दिल्ली के शाबाद डेरी में बीतिर अविवार को साहिल नाम के शक्स ने बरबरता की सारी हदें पार कर दी। शाबाद कॉलोनी का रहने वाला है जाँच में भी पता चला कि जबरू और साक्षी में इन दिनों दोस्ती थी। पूरे मामले पर जबरू ने क्या कहा है आईए आपको सुनाते हैं। शाबाद डेरी में एक लड़की की हत्या कर दे गए जिसकी उम्र महज 16 साल थी। और इसमें एक के बाद कई किरदारों को नाम आ रहा है। जबरू उर्फ आजाए या कह लीजे आजाए और जबरू लोग यह कह रहे हैं मेरी कुछ नावाले बच्चों से बाहुत थी। उनका चारा हम नहीं दिखा सकते हैं। उनका यह कहना है कि जबरू की मुलाकात दस दिन पहले उस लड़की से हुई थी। पहले से वह नहीं हुई है वह मेरे पास 27 तारिक को आई थी। उसने बोला कि भया ऐस ऐसी बात है एक लड़का मेरे को टोर्चर कर रहा है और धंकी दे रहा है बदमास हूं मैं यह हूं वह हूं तो हम उससे आय थे और मिले थे। उससे ओली में नहीं बोला था कि लड़की लड़की से कब हुई थी। आखरी बार सर कोई बात चीट मेरी कोल वगेरा पर कोई बात नहीं हूं वह फेस्ट फेस आगे मिली थी। सब्सक्राइब करीबी लोग है लड़की के और जो साहिल था जिसने हत्या की दोनों करीबी उनका यह कहना है कि जवरू और साथ में एक लुक्ता हूं उससे मिले थे, वह यहां पे 15-17 लटगे लेके खड़ा था, तो उसने वोस्त वांटे भी बाताया मेरेको, मैं वोस्त वांटे ओता तु मैं गलियों मैं गुमता भी मैं यहां पर नहीं आता, मैं अपना अंधरी रहता भागता कहीं, ठीक है मैं अपना कामद अपनेवारा आदमी अपना कामदने से ध्यान रखता हूं बस साहिल से पहले कभी आपकी बातचीत पर चाहे था पहले कभी बातचीत नहीं थी बागी यह इंपर ही गूमते रहते थे मिलते थे बस साक्षी से जो लड़की ती जिसकी मौत हुई अत्या कर दिया उससे कोई बा अच्छा जब लड़की आपके पास आई तो बहुत घबराई हुई थी क्या उसका हावाव कैसे थे तो आपके उससे मुलाकात हुई है बैठी हुई थी मेरे पास आके बैठी थी तो उसने में पूरा एकदम अराम से बैठके रिलेक्स होके बताया था कि वह इसी ऐसी बात है और एक लड़का मेरे को टोर्चर कर रहा है तो हम आये तेन ही आयते अपर जो हम मारने दमकाने उसको आते तो मैं भी उसकी तरह गैंग लेकर आता ठीक है वह दोनों लड़की थी मेरे साथ और मैं था बस और जो लड़की आपसे मिलने पहुची और किसी के थूँ आप स साहिल के उपर कटा था ना कोई बंदूग उसको धंगाने कोशिश करी। साहिल ने क्यों मारा लड़की को भी बात की है और आपने साहिल को गलत लगा हुआ उस लड़की के और मेरे बारे में कि कुछ गलत मैटर चल रहा हो सके इसको एगलत फेम को यूज क्योंकि उसने आती मेरे को भाही बोला था और मैं उसकी मदद ही करना था पर जो किसी की मदद करना गुना है तो आगे से नहीं करेंगा अपने साहिल को समझाने की कोशिश करी क्योंकि यह बता है कि भाई देखो इसको लड़की को टोर्चर मत करो इसका पीजा छोड़ दो अ करता अता लेकिन सुनने में यहाई है वो फरेस होने के लिए गई थी यहींपरी सोचाले है उसीसुचाले में फरेस होने के लिए गई थी और वहींपरी सोलड़का मिल गया और उसने यह काम कर रा एक घण lige को नीतु को कब से जानती थी ब्रतेका अभी ये तो पतानी सर वो सुनने में भी आया कि नीतु के साथ ही रहती थी वो